So hello guys, hope you all are doing well. ये Video उनके लिए है जो आंखें बंद करके CROATIA का work permit कराते हैं, पोलैंड का work permit कराते हैं कि हमने एजेंट को पैसा दे दिया है, हमारा work permit आ गया है, हमारा वीज़ा क्यों नहीं आया। इसी Video में मैं शेयर करने वाला हूं कि कैसे चार बंदों के साथ हुआ कि उन्होंने SUBMISSION किया और उनका परमिट कंपनी ने कैंसिल कर दिया। ड्यूरिंग that situation उनके बाद उन्होंने SUBMISSION करा और वीज़ा REJECTION आया। इस Video में हर एक चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं, कैसे आप लोग को अवेयर रहना चाहिए, चाहे आप किसी के भी थ्रू करा रहे हैं, यहाँ पे कोई भी आ, अपना फायदा देख के कुछ भी कर सकता है। तो ये Video को लास्ट तक देखना। Video स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ, ऐसे चार लोगों ने अप्लाई किया था, उनके साथ एक तरीके से गलती एप्लीकेंट की भी नहीं है, यहाँ पे गलती एजेंट की है, बट ये भी नहीं कह सकते कि गलती एजेंट की है, because agent को भी नहीं पता था कि भाई permit cancel कर देगी कंपनी। यही रीजन है कि हम ये चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते, हम work permit वगैरह नहीं करते हैं। जब करेंगे तब का तब देखा जाएगा, बट इस चीज़ों की वजह से ही हम नहीं करते हैं। बट कैसे आप लोग अवेयर हो सकते हैं, इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। Video को लास्ट देखना, और ये आपके साथ आ, उस कंट्री के लिए हो सकता है जिसके आप ऑथेंटिसिटी चेक नहीं कर सकते कि वेदर वो ऑथेंटिक है या नहीं है। माल्टा का आप चेक कर सकते हैं, आ, माल्टा का बारकोड होता है, उससे आप पता लगा सकते हैं। अब पोलैंड का आप काउंसलेट पे जाके पता लगा सकते हैं, लेकिन 90% लोग ये नहीं पता लगा सकते कि पोलैंड का वेदर वो जेन्युइन है नहीं है, पता नहीं लगाना चाहते, उन्हें पता नहीं है। CROATIA का I don't think so कि कोई तरीका है। तो कैसे उन लोगों के साथ फ्रॉड होता है, चाहे आप लोगों का, और ये ऐसा हुआ है तो बहुत लोगों के साथ ये चीजें हुई होंगी। ये तो चलो हमारे सामने केस आया है, इनकी फाइलिंग हमने करी थी, इनका डॉक्यूमेंटेशन, अपॉइंटमेंट, एवरीथिंग इनका हमने करा था, नेपाली कैंडिडेट थे, तो ये हमें पता चला। बट काफ़ी ज़्यादा ऐसा होता होगा जो आप लोगों को शायद पता नहीं चलता होगा। यूट्यूब पे अच्छी चीज़ें सब बनाएंगे कि work permit का ये कॉस्ट है, इतनी सैलरी है, ये है, हमसे करा लो, बट जो मैं बता रहा हूँ वो कोई नहीं बताएगा। तो इसी के लिए आप लोग भी सोचते होंगे कभी कि इस चैनल पे हमें निगेटिव ही क्यों देखने को मिलता है, because आप पॉजिटिव सुनना चाहते हो, आपको आदत पड़ चुकी है पॉजिटिव सुनने की। आप लोग सुनते आए हो जॉब्स इन यहाँ इतनी सैलरी हमसे करा लो, इतना जॉब्स निकली हुई है, बट मैं वो Video हर कोई बना रहा है, बट जो मैं बना रहा हूँ वो कोई नहीं बना रहा। ये आप लोग इन्फॉर्मेटिव है कि आप लोगों ने मेहनत से कमाया वो पैसा किस एजेंट को दे रहे हो, कैसे दे रहे हो, आप लोग कैसे चेक कर सकते हो, वो मुझे बताना है आप लोगों को। तो ये इसीलिए ये मैं चैनल पे ऑथेंटिक चीज़ें बनाता हूँ और सच हमेशा आप लोगों को गलत ही लगेगा। बात करते हैं कि भाई कैसे चीज़ें हुई हैं। जैसे कि मैंने बताया कि इनकी फाइलिंग करी थी हमने, Video को फिर से बोल रहा हूँ लास्ट तक देखना, आप लोग Video नहीं देखते हो, और सारी चीज़ें करी, बट ड्यूरिंग that situation अब ये नहीं पता कि कंपनी ने परमिट कैंसिल कब कर दिया। ढाई महीने के बाद, अप्रॉक्स तीन महीने के बाद उनका रिजल्ट आया, तो लगा कि चलो वीज़ा आ जाएगा।
और जब उनका रिजल्ट आया, ईमेल आया कि रेडी फॉर कलेक्शन है, उसके नीचे ही लिखा हुआ था कि एप्लीकेंट को खुद आगे कलेक्ट करना है, एम्बेसी की तरफ से हमें आगे की टीम से ये एक नोटिस या ये एक चीज़ आई है कि एक लेटर आपको यहाँ पे साइन करना पड़ेगा। और आपके सामने स्क्रीनशॉट में लगा देता हूँ, मैंने उस टाइम पे भी बोला था कि कहीं ये परमिट तो फेक नहीं है या परमिट कैंसिल कर दिया, मुझे डाउट हो गया था कि ये चीज़ें हो सकती हैं। अब इतना काम करने के बाद एक्सपीरियंस हो जाता है कि कैसे चीज़ें वर्क करती हैं, तो मुझे वहीं पे डाउट हो गया था। उस दिन के बाद फिर कलेक्शन हुआ और फिर मैंने जब कंफर्म किया तो पता चला कि भाई उसने बताया कि भाई कंपनी ने परमिट कैंसिल कर दिया। अब कुछ companies ऐसी होती हैं, ऐसा होता क्यों है? अगर Video देखोगे तो आपको फ़ायदा है, मेरा इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। मेरा काम है बनाना, अवेयर करना आप लोगों को, इंफॉर्मेशन देना आप लोगों को। कंपनी ऐसा करती क्यों? उनको पता है इंडियन, नेपाली, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी ये हैं पागल। उनको ये, उनको लगता है कि भाई पैसा बहुत ज़्यादा है इनके पास, बट जो यहाँ से जैसे लोग जाते हैं वो उनको ही पता है। उनका क्या है कि भाई कंपनी में वैकेंसी नहीं है, पैसा लेने के लिए दो हज़ार, ढाई हज़ार यूरो, हज़ार यूरो। तभी मैं कहता हूँ जो चीप companies है ना, चीप हर वे से, चीप पैसे के तरीके से और चीप वैसे भी जिनकी कोई वैल्यू नहीं है, उनसे प्रोसेस मत करो। एजेंट अगर कोई Video देख रहा है भाई तुम, अब उस एजेंट का क्या गया, चलो उनसे तुम्हारी अच्छी खासी बात होती है, वो पहले CROATIA में थे, फिर इंडिया आया, उनका टीआरसी कार्ड खो गया, उसके बाद जा नहीं पाए, उनका किस्मत है। बट एजेंट का गया क्या, या चलो वो और भी कोई जो नया एजेंट करेगा उसका क्या जाएगा, लॉस एप्लीकेंट का होगा। तो ये चीज़ें आप लोगों को देखनी है। अब उनके पास वैकेंसीज होती नहीं है और companies को दिखता है कि भाई ये बंदा पैसा पे कर रहा है, तो वो कहीं ना कहीं आपका work permit अप्लाई कर देती हैं। अब लोगों को ऐसा लगता है कि work permit आ गया है तो वीज़ा भी आ जाएगा, ये उनका थोड़ा सा डाउट भी होता है और ये चीज़ें क्लियर भी नहीं करती एजेंसी की, एजेंसी को क्लियर करना चाहिए। यूट्यूबर जिनको इन्फ्लुएंसर कहा जाता है, यानी उनको देख के कुछ इन्फ्लुएंस पड़े किसी पे, इन्फ्लुएंस हो कोई लोग। आज के टाइम पे सब पैसा कमा रहे, सब मनी माइंडेड हो चुके हैं, तो वो तो वर्ड कहना ही बेकार है उनके लिए। या एजेंट बन के बैठे हुए हैं तो वो वहाँ पे कोई नहीं बता रहा, अवेयर कोई हो नहीं सकता। तो कंपनी अप्लाई करती है परमिट। परमिट आने के बाद में एक महीना, दस दिन, पंद्रह दिन के बाद में कंपनी कर देती है परमिट कैंसिल। ये चीज़ें आपको नहीं पता चलेगी, परमिट कंपनी कैंसिल कर रही है तो ये चीज़ें कंपनी को पता चलेंगी। कंपनी अगर वो चीज़ बता देती है एप्लीकेंट को, कैंडिडेट को, तो उसका ना एम्बेसी का पैसा वेस्ट होता, ना उसका डॉक्यूमेंट्स का पैसा वेस्ट होता, ना उसका अपॉइंटमेंट का पैसा वेस्ट होता। लेकिन कंपनी ने नहीं बताया कि भाई अगर ऐसा हम बता देंगे तो कंपनी फिर एप्लीकेंट डिमांड करेगा पैसे की, भाई तुम क्यों कैंसिल कर रहे हो। तो इसी के लिए कंपनी ने परमिट कैंसिल कर दिया और एप्लीकेंट यहाँ पे पागलों की तरह अप्लाई कर रहा है, डॉक्यूमेंट्स रेडी कर रहा है, उस पर पैसा लगा रहा है, अपॉइंटमेंट पे पैसा लगा रहा है, एम्बेसी की फीस तेरह चौदह हज़ार उस पर पैसा लगा रहा है। एंड में क्या आ रहा है, रिफ्यूजल, और सुनने को मिल रहा है कि कंपनी ने परमिट कैंसिल कर दिया।
तो ऐसे चीज़ों से बचो भाई। फिर से बोल रहा हूँ, चीप companies हर तरीके से उन पर ट्रस्ट ना किया जाए एजेंट्स। और कोई एजेंट अगर आपको दिख रहा है, अगर आप मेरी Video यूट्यूब पे देख रहे हो, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं जॉब ही प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। और इसका मतलब ये भी नहीं है कि मैं अगर जॉब प्रोवाइड कर भी रहा हूँ तो मैं सही हूँ आपके लिए। काफ़ी ज़्यादा लोग मेरे से मैसेज करके पूछते हैं कि भाई हम इसको हमने Video यूट्यूब पे देखी, इसकी Video हमने फेसबुक पे देखी, इसकी हमने इंस्टाग्राम पे देखी, इसके पास गवर्नमेंट अप्रूव्ड लाइसेंस है, इसके ऊपर अलग से Video बनाऊंगा गवर्नमेंट अप्रूव्ड लाइसेंस के बारे में, तो हम क्या उससे करा लें। अब मैं आपको हर एक बंदे की नहीं बता सकता कि ये बंदा जेन्युइन है या फेक है, इससे कराओ या ना कराओ। तो ये चीज़ें सिर्फ आपको देखनी पड़ेंगी। अब ये चीज़ें हुई तो मुझे लगा आप लोगों को Video बनानी चाहिए और आप लोगों को अवेयर करना चाहिए। एटलीस्ट अगर मेरी Video एक बंदा भी देखता है, उसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, वो कुछ सीखता है, उसका पैसा बच सके, तो माइट भी आप लोग भी कई बार फिर से बोल रहा हूँ कि सोचते होंगे भाई ये ऐसी Video क्यों, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि यार लोगों तक सच पहुँचे जो कि नहीं पहुँच रहा है। अब ये ये मैं तभी बता पा रहा हूँ क्योंकि मैं इस काम नहीं कर रहा हूँ, मैं work permit या जॉब्स वगैरह नहीं कराता हूँ। शायद मैं चीज़ें कराऊँ तो मैं उतने खुल के सच ना बता पाऊँ, because मुझे पैसे का लालच होगा, एक ये पॉइंट हो सकता है। बट एज फॉर now हम नहीं कर रहे हैं या नहीं किया है अब तक, तो ये चीज़ें आप तक के सामने ला पा रहे हैं। तो फिर से बोल रहा हूँ कि भाई ऐसे एजेंटों से कराओ मत, देखो कि कोई यूट्यूबर है, यहाँ पे कोई आप लोगों की हेल्प के लिए नहीं बैठा है। और पार्टिकुलरली मैं फिर से एक चीज़ बोल रहा हूँ, किसी का लुक देख के, किसी की नाम देख के, अब आप मैं क्लियर बोल रहा हूँ, किसी का नाम देख के, किसी का फेस देख के पार्टिकुलरली मत उस पर ट्रस्ट करो, क्योंकि यहाँ पे जिसको पैसा कमाना है या जो एक बार बाहर चला गया वो किसी का ध्यान नहीं रखेगा कि किसी का नाम क्या है। और मेरा जो बताने का मतलब, because ऐसा एक इंसिडेंट हुआ है, अब मैं खुल के इसके ऊपर Video नहीं बना सकता, बट मैं स्टिल बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ऐसे चीज़ों से बच के रहो। जो लोग इन चीज़ों पर विश्वास करते हैं कि भाई वो बंदा ऐसा है तो क्या पता वो हमारे साथ करे, लेकिन वो खुद बाहर बैठा है, उसको पैसा चाहिए और वो उसको पता है कि भाई ऐसे लोग ही हम पे विश्वास करेंगे या यही लोग हम पे विश्वास करेंगे, इन्हीं को लूटा जाए। ये बात हो रही है CROATIA में कि कैसे हम चेक कर सकते हैं work permit को, because Croatia का जो work permit आता है पुलिस स्टेशन से आता है, और तरीका क्या है चेक करने का, आप लोगों के लिए इसके ऊपर Video आई जाएगी, लाई जाएगी अगर कुछ होता है तो। ये Video जस्ट मैं इन्फॉर्मेशन के तौर पे बना रहा हूँ। यहाँ पे मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं कोई यूट्यूबर या वैसे आप लोग मेरे से मत बात किया करो, ट्रीट मत किया करो, ये मेरा काम सिर्फ इन्फॉर्मेशन देना है। मैं कोई सेटअप करके या लाइंस लिख के या वो करके नोट्स लिख के नहीं Video बनाता हूँ। जो इंसिडेंट हुआ, जो चीज़ें हैं, वो फैक्ट आप लोग के सामने लाया जाता है। तो Video अच्छी लगी हो Video को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आगे भी मिलता है ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट Video में।